हलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टो मैं चैनल इन कोकिंग वित रेखा पहाडिया आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूं मांसुन स्पेशल स्टफ टू ब्रेड पकोडा की रेसिपी इसे बनाना बहुत ही आसान है इसे बनाने के लिए मिने आपर ली हैं तीन उबलेवे शुक्य मसाले, एक से दो बारीक टीवी हरीमिज, दो बडि सायस के प्यास, थोड़ा सगोरी कटबंद दानिया ये में आपर लिए ह चमच लालमीज पाउडर, ठोड़ा सा हल्दी पाउडर, और एक चमच आमचूर पाउडर. एक बोल में मैंने आपर लिया है टॉमेटो सोस और उसके लाहा मैंने आपर लिया है ग्रीन चत्नी. अब हम सबसे पहले इन आलू को मेश कर लेंगे. यह देखिए मैंने आलूओं को अच्छी तरह से मेश कर लिया है मैंने आपर तीन बड़ी साइज के उपले आलू लिये थे अब हम गेस पर एक कड़ाई गर्म होने के लिए रख देंगे कड़ाई अच्छे से गर्म हो चुकी है अब हम इसके अंदर डालेंगे ऑईल यह मैंने लगबग दो से तीन चोटी चमच के करियब लिया है हमें इसमें ज्यादा बिल्कुल नहीं डालना है जैसे हमारा ऑईल गर्म हो जाएगा हम इसके अंदर डाल देंगे यह बारी कटी भ यह देखिए एक मिट हो चुका है हलके से यह सॉफ्ट हो चुके बहुत ज्यादा सॉफ्ट इसे नहीं करना है थोड़ी सी क्रंचिनेस इसमें रहनी चाहिए अब इसी स्टेश पर हम इसमें एड कर देंगे यह उबलेवे अलू अब एक बार हम इन सबको अच्छे से मिक्स क मुषब सपाइल कर लेंगे ए इसके बाद हम इसमें एड कर देंगे यह सारे सुखे मसाले हमें सारे सुक्ष्ट मिक्स कर लेना इसके साथ यह देखिए मुश्किल से 5 मिट लगे हैं और हमारी स्टफिंग जो है बनकर लगबग रेडी है अब हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और साथ हम इसमें डाल देंगे यह बारी कटावा हरा दनिया और इस हरे दनियों के भी अच्छे से मिक्स करके गेस का फ्लेम ओफ कर देंगे हमारी ब्रेड पकड़ा की स्टफिंग बिल्कुल रेडी है आप देख सकते हैं यह कितनी अच्छी लग रही है इखाने में भी बहुत ही टेस्ट ही है अब हम इसे साइड में रख देंगे अब हम चलते हैं नेक्स प्रोसेस की यह मैंने सिम्पल ब्रेड लिया अब हमें एक ब्रेड लेनी है और एक ब्रेड के ओपर आपको ग्रीण चट्नी अप्लाई करना है अच्छी तरह से लगानी है लेकिन बहुत ज्यादा भी नहीं लगानी है वरना हमारी ब्रेट जो है वह गल जाएगी और हमारे ब्रेट पकोड़े जो अच्छे नहीं बनेंगे और इसके अलागा ये ग्रीन चटनी काफी स्पाइसी भी है क्योंकि इसे मैंने हरी मिर्च और ल अब हम इसके अंदर घ्रय करेंगे यह स्टफिंग जो अभी विने बना रेड़ी करी थी हमें अलो की स्टफिंग को बहुत अच्छे से इसके अपर लगाना है अच्छे से फिल करनी इस्टफिंग इससे बिरेट पकोड़े जाबा़ बहूत ही टेस्टी लेगेंगे कि देखें ये अज्टे तरह से स्टफिंग पर लगा दी हैoss辉ब buenas त्रफ से दूसरे भी इस ब्लैट के ओपर तरह से Hunter से डूसरा ब्रेटिसरे इसके ओपर रखने के बाद हमें इसे हल्का सा प्रेस करना है ताकि अच्छे से उसके szakya देखिया convey कि देख Чल अब ड्राव आपको गडें आप ब्रेड लेना है और आपको रुष्प में डाल भाते से थीघना के रुष्पिय गड़े गड़ी लेना है इसी तरब सारे ब्रेड में रडी करेंगे दूनों चट्नी आर पॉस करें को अब हम चलते हैं लिए कितनी ब्रेड बMore च्छी मे स्टिफिंग बुरीवी ब्र्येड ग्लचे हों अब हम बेसन का गोल रेडी करेंगे बेसन का बनाने के लिए मैं या पर बड़ा सा बरतन अब बेसन का बेसन बारीक वाला बेसन नहीं लेना है यह लगपक 200 ग्राम के करीब बेसन है अब सबसे पहले अधी चमच नमक अधी चमच अजवाइन अजवाइन को हमें अलका सा आतों से क्रश करते वे डालना है इससे का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा लगपक एक पिंच के करीब हल्दी पाउडर थोड़ा सा लाल मिच पाउडर अब एक बार हम इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें एड़ करेंगे प पानी बिल्कुल बिना डाले और इसमें लम्स ना पड़े इस बात का भी खास द्यान रखे आप इसे विस्कर के अउट से गोल सकते हैं इसे कि इसमें लंस नहीं वनेंगे आप चाहते से स्पून के आप से भी मिक्स कर सकते हैं यह देखिया अभी काफी गाड़ा है अब मै यह थोड़ा सा लिकुइड लग रहा है थोड़ी देर बाद यह थोड़ा सा और गाड़ा पन ले लेगा अब हम इसके अंदर आलेंगे बहुत ही सिक्रेट इंग्रीडियंट जिसके वज़े से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है वह ग्रीन चटनी क्योंकि ग्रीन चटनी के अंदर नहीं डालना चाहते तो आप इसमें आदी से एक चमच के करीब लसुन का पेस्ट डाल सकते हैं गोल के देखिए चटनी डालने के बाद हमें ऐसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है यह मारा गोल भी बिल्कुल रडी है अब हम इसके अंदर डालेंगे लग देखिए अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे अब इसे बिल्कुल भी नहीं रखेंगे आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं यह विसकर के ऊपर लग रहा है गोल टपकता हुआ यह देखिए मैंने एक तरफ यहां पर कड़ाई में ओल गर्म होने के लिए रख बैरफुली हम इसके अंदर डिप करेंगे गोल के अंदर और बहुत ही आईश्ता से हम इसे तेल के अंदर चूड़ेंगे अच्छी तरह से अलट करते हुए पिसन के अंदर डिप कर लिया है आइस ता से हम इसे ओल के अंदर डाल देंगे बस इसी तरह से हम सारी ब्रेड को डाल देंगे एक टरन में जितनी आ सके मैंने जो यहां पर कडाई ली है उसमें एक बेच में तीन इस्टाट ब्रेड आये थे इसलिए मैंने यहां पर तीन ही डाले है और आप भी जहां तक हो सके दो या तीन ही डाले इससे कि आपको अलट करने में इसे आसानी होगी अब लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे अलट प्लेट करते हुए फ्राइ कर लेना है जब तक कि इसका हलका सा सुनेरा कलर ना आ जाए मैं इसे मीडियम फ्लेम पर फ्राइब कर रही हूं यह देखिए इसके अंदर बहुत ही अच्छा सा सुनेरा कलर आ चुका है इसी तरह से हम सारे यह ब्रेट पकोड़ों बनागर रेडी कर लेंगे को अब इन पकोड़ों को जल्दी से बहार निकाल लेंगे और एक स्टानर के अंदर रख देंगे इसकी इसकी इस्कंकी आचे व्हुकोण चार रहे अब आप इसे करमा गरम इन ब्रेड पकोडों को टोमेटो केचप या क्रीन चटनी के साथ सब्सक्राइब कर सकते हैं आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी आपको मेरी रेसिपी कैसे लगी कमेंट सेक्षन में मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा अगर आप मेरे चैनल पर फर्स टाइम आये हैं तो प्लीस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत पूलिएगा तागी अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके आपको मेरी अधर रेसिपी स्कीलिंग मेरे वीडियो की नीचे डिस्क्रिप्शन मॉक्स में मिल जाएगी आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं या फिर आप मेरी चैनल की प्लैलिस्ट पर जाकर वहां पर भी मेरे सारी वीडियो देख सकते हैं वहुत जल मिलूँगी आपसे अ